हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम worksheet नंबर 14 सॉल्व करेंगे बेटा, जो कि हमारे चैप्टर नंबर 2 बहुपद पर बेस्ड है। बहुपद यानी कि पॉलिनोमियल्स। तो सबसे पहले हम बहुत जानते भी हैं इनके बारे में, बहुपद जिसमें बहुत सारे पद या टर्म्स हो, है ना। और साथ ही साथ इसके ऊपर एक कंडीशन होती है कि इसमें हर एक वेरिएबल की पावर, हर एक चर की पावर एक होल नंबर पूर्ण संख्या होना चाहिए। इसमें पावर इसकी घटा की नई संख्या हो सकती है या बटे में नहीं हो सकती है, और साथ ही साथ इरेशनल नंबर भी नहीं हो सकता। इसकी power 0 1 2 3 and so on हो सकती है, अदरवाइज ये एक बीजीय व्यंजक ही रहेगा, एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन। उसके बाद हमें ग्राफ भी बहुत अच्छे से बनाना आता है। देखिए जब भी हम ग्राफ बनाते हैं हम दो एक्सिस ड्रॉ करते हैं। This is our X axis and जो वर्टिकल लाइन सीधी खड़ी लाइन है वो वाई एक्सिस है। इस तरीके से आप देखते हैं चार हिस्सों में बट गया। ये जो बीच का सेंटर जहाँ पे कट करते हैं उसे हम ओरिजिन या मूल बिंदु कहते हैं, जिसके कोऑर्डिनेट होते हैं 0 0। और ये हमारा first quadrant, second, third and fourth. उसके बाद बेटा बहुपद की घात, highest power of the variable जो हमारे बहुपद में होती है वो पूरे बहुपद की घात कहलाती है। शून्य या जीरो हम किसे कहते हैं? जब हम उसको जीरो के इक्वल रख देते हैं बहुपद को, तो x का ये वेरिएबल का वैल्यू जो आता है वही हमारे बहुपद का शून्यक या जीरो कहलाता है। देखिए कुछ example, p x is equal to x raise to the power four plus two x cube plus three x plus seven. तो घात पूछी जा रही है बेटा, डिग्री पूछी जा रही है ना, तो डिग्री आप देखिए कहाँ पर x वेरिएबल है, ये आपको पता चल रहा है कि वेरिएबल कौन है यहाँ पे, x है। तो इसकी हाईएस्ट पावर देखिए कहाँ पर है, 4 3 1 है ना, और यहाँ 0। तो इनमें सबसे बड़ी पावर कौन है, 4। तो इस पूरे बहुपद की घात भी क्या हो गई, 4। तो हम इसे लिख देते हैं यहाँ पे 4। शून्यक बताइए इसके, तो p x is equal to x plus five आपको दे रखा है। तो जब भी आपसे शून्यक पूछे जाएं किसी बहुपद के, आप इसे 0 के इक्वल रख देंगे। x plus five equal to zero. That means अब आपको पता ही है क्या करना है। What is x, this is equal to minus five. और यहाँ यही चीज़ हमें पहले समझाई भी गई है। देखिए x raise to the power four plus three x cube plus one, variable is x और सबसे बड़ी पावर 4 है, इसलिए इस पूरे पॉलिनोमियल की पावर भी 4 ही रहेगी। और सेकंड में यहाँ जीरोस निकाले हुए हैं, x प्लस टू दिया हुआ है हमें पॉलिनोमियल, इसको 0 के इक्वल रखा तो x is equal to minus two.
नेक्स्ट देखिए बेटा, हम ग्राफिकल कैसे बता सकते हैं कि इस बहुपद के कितने शून्यक या जीरो होंगे। आप देखिए हमें एक ये ग्राफ दिया हुआ है। जब भी हम इसको जीरोस निकालते हैं, ये तो हमें पता चल गया हम y को जीरो मान लेते हैं बेटा, है ना, जैसा अभी हमने पीछे देखा। Y को आपने क्या मानना है, y जो कि हमें बहुपद दिया गया है उसको आपने जीरो के इक्वल रख दिया। अब ये जो x axis होता है ना, इस पे आपको पता होगा कि हमेशा y का पॉइंट जीरो होता है, है ना। This is our zero zero point, फिर वन जीरो, फिर two zero, three zero, four zero, minus one zero, minus two zero and so on. यानी कि इस लाइन पर हमेशा y zero होगा। तो यहाँ पे आपको जितने भी कट दिखाई देंगे एक्स एक्सिस पर, उतना ही हमारे आंसर्स होंगे, उतने ही हमारे सॉल्यूशंस होंगे, उतने ही हमारे जीरोस होंगे और उतनी ही उस पॉलिनोमियल की डिग्री होगी, क्योंकि जितनी डिग्री होती है उतने ही आंसर होते हैं ना। तो देखिए इस ग्राफ में देख के हम इजीली पता लगा सकते हैं कि इस बहुपद की घात कितनी है, इस बहुपद के सॉल्यूशंस कितने हैं, आंसर्स कितने हैं, जीरोस कितने हैं। आप इन्हें कोई भी नाम दे सकते हैं ना। तो देखते हैं कितने कट कर रहा है ये, वन टू थ्री, जहाँ पे ये ग्राफ कट कर रहा है, ये नहीं देखना आपने, ये हमें एक ग्राफ दिया हुआ है, इसको देखना है कि एक्स एक्सिस पर कहाँ कहाँ कट कर रहा है। तो one two three, three points पे कट कर रहा है, इसका मतलब डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल भी तीन है यहाँ पे, नंबर ऑफ जीरोस तीन है, नंबर ऑफ सॉल्यूशंस भी तीन ही निकलेगा। हमें कुछ ग्राफ्स बना के दिए गए हैं जिनके थ्रू हमें बताना है कि बहुपद के कितने जीरोस होंगे, कितने शून्यांक होंगे। तो हमने सीख लिया है कि जितनी जगह एक्स एक्सिस पर आपका ग्राफ कट करता हुआ दिखेगा उतने ही जीरोस होंगे, उतने ही सॉल्यूशंस होंगे, उतनी ही उसकी पावर होगी। तो यहाँ पे हमें कितने कट दिख रहे हैं, one only. So answer is one. In this case दो जगह कट दिख रहे हैं, आंसर बिकम्स टू। यहाँ देखिए only at one point and here one two again. Next कुछ को ग्राफ्स मैंने यहाँ आपके लिए दिए हैं। देखिए यहाँ फर्स्ट केस में एक्स एक्सिस पे कितनी जगह कट कर रही है ये लाइन, दिख रहा है आपको कहीं पे ये लाइन एक्स एक्सिस पे कट करती हुई? नहीं ना, तो इसका मतलब इस केस में बहुपद के शून्यांक जीरो हैं। आंसर हम क्या लिखेंगे, जीरो। बहुपद की घात भी जीरो होगी, आंसर भी जीरो, शून्यांक भी जीरो है ना। यहाँ देखिए वन ओनली, तो बाकी सारे आप अपने आप कंप्लीट करेंगे जितनी जगह आपको कट्स लिख रहे हैं। और अगर आपसे कभी ये पूछा जाए कि बहुपद की घात तीन है, मान लीजिए हमसे क्वेश्चन पूछा जाता है एमसीक्यू में कि बहुपद की घात तीन है, एक्स एक्सिस पे कितनी जगह कट करेगा, तब आप फौरन क्या बता देंगे कि तीन जगह कट करेगा। बहुपद की घात पाँच है तो एक्स एक्सिस पे कितने कट मिलेंगे आपको? पाँच कट मिलेंगे। वेरी इजी ना। तो आई होप बेटा कि आप समझ गए हैं कंसेप्ट को और इसको बहुत सुंदर तरीके से आपको अपनी कॉपी में भी बनाना है। Keep on learning, stay blessed.